पेंशन भोगियों के लिए सरकार की तरफ से ज़बरदस्त खबर जारी की गई है। अगर आप भी एक पेंशन लाभार्थी हैं तो आपको बता दें कि अब से पेंशन लाभार्थियों को पाँच हज़ार रुपये पेंशन हर महीने मिल पाएगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी यह लाभ लेना चाहते हैं, हर महीने पाँच हज़ार रुपये पेंशन लेना चाहते हैं तो आपको कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने होंगे, जिसके बारे में हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। सरकार की तरफ से ज़बरदस्त ऐलान किया गया है, जिसके अंतर्गत हर महीने पेंशन भोगियों को यह लाभ मिल पाएगा। अब यह लाभ किस प्रकार से पेंशन लाभार्थी ले सकते हैं उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं, और साथ ही आपको क्या कार्य करना होगा, कहां पर यह कार्य करना है उसके बारे में भी हम आपको डिटेल वाइज जानकारी देने जा रहे हैं। अगर आप भी हर महीने पाँच हज़ार रुपये पेंशन लेना चाहते हैं तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको तमाम जानकारी देने वाले हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि सरकार की तरफ से पेंशन धारकों के लिए जबरदस्त खुशखबरी जारी कर दी है। हालांकि अगर राज्य की बात करें तो हर राज्य में अलग-अलग स्तर पर पेंशन दी जाती है, लेकिन दोस्तों चाहे आप किसी भी राज्य के रहने वाले हों, आप अपने राज्य से ही पाँच हजार रुपये हर महीने पेंशन ले सकते हैं। हालांकि सभी पेंशन लाभार्थियों को एक महत्वपूर्ण कार्य करना होगा और वह कार्य क्या है उसके बारे में हम आपको डिटेल वाइज जानकारी देने जा रहे हैं, तभी आप पाँच हजार रुपये पेंशन को प्राप्त कर पाएंगे। दोस्तों, मिली जानकारी के अनुसार हर महीने यह लाभ सभी पेंशन लाभार्थियों को नहीं मिलने वाला है। जी हाँ, अब क्यों नहीं मिल-, मिलने वाला है उसके बारे में भी आप यहां पर जान लीजिए। देखिए, सरकार की तरफ से पेंशन योजना में नए नियम निर्धारित किए हैं, जिसके अंतर्गत कुछ ऐसे पेंशन लाभार्थी हैं जिनको इस पेंशन योजना से बाहर कर दिया है, इस पेंशन योजना के दायरे से बाहर कर दिया गया है। उन पेंशन लाभार्थियों को यह लाभ नहीं मिलने वाला है। अब वह कौन-कौन से पेंशन लाभार्थी हैं जिन्हें यह लाभ नहीं मिलेगा, यानी कि पाँच हजार रुपये पेंशन वह नहीं ले पाएंगे, उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। दोस्तों, सबसे बड़ी बात तो ये है कि पेंशन लाभार्थी का राज्य चाहे जो भी हो, वह ही हर महीने पाँच हजार रुपये पेंशन ले पाएंगे।
अब दोस्तों, यह pension आपको किस प्रकार से मिलेगी, चलिए उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देते हैं। हालाँकि सरकार की तरफ से कई बड़े pension नियम भी निर्धारित किए गए हैं, जिनका पालन करना सभी व्यक्तियों को, सभी लाभार्थियों के लिए अनिवार्य है। जो भी व्यक्ति इन नियमों का पालन नहीं करेगा उन्हें हर महीने पाँच हजार रुपये pension नहीं दी जाएगी। अब दोस्तों, किस प्रकार से यह pension मिलेगी, चलिए उसके बारे में भी हम आपको बताते हैं। उसके बाद फिर आपको बताएंगे कि आपको किस प्रकार से इसमें कार्य करना होगा और दोस्तों आपको अप्लाई भी कहाँ पे करना होगा, उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। तो आपको बता दें कि सरकार की तरफ से जो बुजुर्गों को pension दी जाती है वह 60 साल की उम्र में या फिर जो व्यक्ति की उम्र 60 साल से अधिक हो जाती है उनको ही pension दी जाती है। यह आप भी बेखूबी जानते होंगे कि बुजुर्गों को जो pension दी जाती है किस उम्र में दी जाती है। साथ ही जो विधवा महिलाएं हैं उन्हें भी pension दी जाती है और जो दिव्यांग व्यक्ति हैं उनको भी pension दी जाती है। तो अब दोस्तों यहाँ पर हम आपको बता दें कि अगर आपकी आयु 18 साल है तब भी आप इस pension में अप्लाई कर सकते हैं, इस pension योजना में शामिल हो सकते हैं। जी हाँ, आपकी उम्र 18 साल है तो आप इसके लिए अप्लाई जरूर कर सकते हैं। यह लाभ केंद्र सरकार की तरफ से शुरू की गई pension योजना से यानी कि APY pension, APY pension योजना के अंतर्गत दिया जा रहा है। अब दोस्तों, यह जो हम आपको जानकारी दे रहे हैं यह केंद्र सरकार की तरफ से pension शुरू की गई है, जिसके अंतर्गत हर राज्य का व्यक्ति इस pension के लिए अप्लाई कर सकता है। हालांकि इसमें कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जैसे कि हमने आपको शुरुआत में ही बताए हैं जो इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अब वह pension लाभार्थी कौन-कौन हैं उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। दोस्तों देखिए, यहाँ पर APY pension योजना के अंतर्गत लाभ लिया जा सकता है। हालांकि इस pension योजना में लाभार्थियों को कुछ इन्वेस्टमेंट करना होगा। जी हाँ, आपको इस pension योजना में इन्वेस्टमेंट करना होगा। अब दोस्तों इन्वेस्टमेंट कितना करना है उसके बारे में भी आपको बता दें। देखिए, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इसमें बिल्कुल भी नहीं करना होगा। अब कितना करना है एक एक करके हम आपको बताएंगे उम्र के हिसाब से। जी हाँ, उम्र के हिसाब से इसमें आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा, तभी आप हर महीने पाँच हजार रुपये pension को प्राप्त कर पाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हम आपको जानकारी दे रहे हैं वह atal pension yojana के अंतर्गत आपको जानकारी दी जा रही है। यानी कि atal pension स्कीम में पहले कोई भी भारतीय नागरिक आवेदन कर सकता था, निवेश कर सकता था, जिसमें दोस्तों चाहे कोई टैक्स पेयर हो या फिर कोई भी व्यक्ति हो, इसमें सभी व्यक्ति आवेदन कर सकते थे। लेकिन 1 अक्टूबर 2022 से इसके नियमों में बदलाव कर दिया गया है। अब दोस्तों, अब सिर्फ वो व्यक्ति ही इस योजना में आवेदन कर सकते हैं, लाभ प्राप्त कर सकते हैं जो टैक्स पेयर नहीं है, यानी कि जो व्यक्ति टैक्स नहीं भरते हैं केवल वह ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो व्यक्ति टैक्स पेयर करते हैं उन व्यक्तियों को इस pension योजना का लाभ नहीं दिया जाएगा। इस स्कीम के अंतर्गत आपको कितनी pension मिलेगी ये आपके कंट्रीब्यूशन पर निर्भर करता है। दोस्तों, निवेश की राशि जो है वह उम्र के हिसाब से तय होती है। अब किस उम्र में आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना है वह आप यहाँ पर जान लीजिए। देखिए, अगर आपकी उम्र 18 साल है तो 18 साल में आपको हर महीने दोस्तों दो सौ दस रुपये जमा करने होंगे और यह लाभ आपको 42 साल तक जमा करना होगा। अगर आपकी उम्र 20 साल है तो आपको दो सौ अड़तालीस रुपये हर महीने जमा करने होंगे। यह पैसा आपको 40 साल की उम्र तक जमा करना होगा। अब दोस्तों आप देख सकते हैं हर महीने यह कोई ज़्यादा पैसा नहीं है। इतना पैसा दोस्तों आप इधर-उधर भी खर्च कर देते होंगे, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका बुढ़ापा सिक्योर हो तो आप इसके लिए आवेदन जरूर करिएगा। वहीं अगर आपकी उम्र 30 साल है तो आपको पाँच सौ सत्तर रुपये हर महीने जमा करने होंगे और यह लाभ आपको 30 साल की उम्र तक जमा करना होगा। वहीं दोस्तों अगर आपकी उम्र 40 साल है तो आपको चौदह सौ चौवन रुपये, चौदह सौ चौवन रुपये आपको हर महीने जमा करने होंगे और यह लाभ केवल और केवल आपको 20 साल तक ही जमा करना है। यानी कि दोस्तों आपको 60 साल की उम्र तक यह पैसा जमा करना है और उसके बाद आपको 5000 रुपये हर महीना मिलना शुरू हो जाएगा। अब बात आती है कि इसमें आपको आवेदन किस प्रकार से करना होगा। आप अपने बैंक में जाकर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।